नमस्ते फ्रेंड, मैं shaifali shaifali ki duniya में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज मेरे पैर पे लग गई है चोट और विराज बन गए हैं मेरे डॉक्टर। बोल रहे हैं मम्मा मैं पट्टी करूँगा जैसे डॉक्टर करता है। तो थोड़ा सी ये कहीं मेरे दरवाज़ा वगैरह कुछ लग गया है काम करते वक्त, और जैसे ही बेटू लगा रहे थे वैसे ही मैं कहती और लग रही बेटू बहुत ज़ोर की लग रही। तो बेटू कह रहा मम्मा अभी तो मैंने छुआ भी नहीं है। और मैं इस तरह से इसको परेशान कर रही थी और ये भी बहुत दुखी हो जाता है जब मेरे चोट वगैरह कुछ लग जाती है तो बहुत मम्मा मैं ये कर देता हूँ, मम्मा वो कर देता हूँ। तो ये लगा रहे थे। मैंने कहा चलो ये मैं वीडियो ये यहाँ से ये आज शुरुआत कर देती हूँ। तो ट्यूब वगैरह मैं इनको देख के दे रही थी, पता नहीं क्या उल्टा सीधा कोई भी ट्यूब ये लगा देंगे, इस वजह से मैंने देख कर ही दिया। मैंने कहा ये वाला लगाना है, ये नहीं लगाना। बोल रहा डेटॉल लगा दो। मैंने कहा नहीं बेटा छरछराएगा, मुझे चीज़ सी मचेगी मेरे। तो ये लगा चुके हैं विराज और बोल रहे हैं मैं पट्टी कर देता हूँ। मैंने कहा नहीं बेटा इतना चोट नहीं है, हल्का सा ही कट है। तो यहाँ पर देखिए मैं आ गई हूँ मैगी बनाने। विराज ने अब पट्टी वट्टी कर दी है तो मैंने कहा चलो विराज को भी मैं खुश कर देती हूँ, मैगी बना के खिला देती हूँ। तो देसी घी में बिल्कुल सादी सी मैगी मैं बनाने जा रही हूँ और बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरह की बनाई हुई मैगी। देसी घी मैंने गरम कर लिया था एक बड़ा चम्मच के करीब और इसमें क्रश करके मैगी को तोड़ कर डालूँगी, क्योंकि विराज क्या है बच्चे कोई भी हो जल्दी से ऐसे ही खा लेते हैं कम चबाए हुए, तो वो बड़ी बड़ी मैगी पेट में नहीं जानी चाहिए, तो मैं क्रश करके ही बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैं दो पैकेट बना रही हूँ, तो तीनों हम तीनों लोग इसमें खा लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा नाश्ता सा हो जाएगा। और मैगी को अच्छे से मैंने घी में भून लिया है पाँच मिनट के करीब, और उसके बाद मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया। और ये पनीर लाए हैं, दूध ले आए हैं। दिन में एक बार बाहर जाते हैं तब उस टाइम पे पनीर, दूध या कुछ भी घर का जो थोड़ा सा ज़रूरत का सामान होता है वो ले आते हैं ये, क्योंकि कोरोना टाइम में बार बार बाहर जाना ठीक नहीं है। और मैं और विराज तो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकल रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मैगी में मैंने एक गिलास पानी डालकर इसको पका लिया था। थोड़ा सा पानी जब खौल गया है उसके बाद मैंने यहाँ पे मसाले ऐड कर दूँगी। और बिल्कुल साधारण सी सिंपल सी मैगी बनाई है बिना प्याज टमाटर के कुछ किए हुए। और ये मैगी मुझे काफ़ी अच्छी लगती है इस तरह की सादी सादी सी। इसको विराज के लिए मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ। मुझे पता है यहाँ पे मैं थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स जो आते हैं या फिर लाल मिर्ची पाउडर जो आता है वो डाल देते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। तो मैं विराज का निकालने के बाद अपनी मैगी में और इनकी मैगी में थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी। इससे थोड़ी सी चटपटी सी हो जाती है ना तो बहुत टेस्टी लगती है। और देसी घी का स्वाद भी बहुत अच्छा आता है मैगी में जब ज़्यादा से हम डालते हैं।
तो ब्लॉग मेरा स्टार्ट हो गया और मैं मलने जा रही हूँ आटा। तो आटे में मैं थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हींग, दो तीन चम्मच तेल और फिर इसको लगा कर रख दूँगी। आज मैं बनाऊँगी पनीर के पराठे। सबसे सरल पराठे हैं पनीर के। इतने मतलब सरल मुझे नहीं लगता कोई और भी पराठे हो सकते हैं, जैसे भरने वाले जो होते हैं उनमें से। क्योंकि आप आलू का पराठा बना लें, प्याज का बना लें, मूली, पालक, बथुआ, किसी भी चीज़ का पराठा बना लें, इतना सरल मुझे और कोई पराठा नहीं लगता जितना कि पनीर के पराठे लगते हैं और टेस्टी भी सच में बहुत लगते हैं। तो आटे में थोड़ी सी हींग जब डाल लें और नमक डाल लें, तेल डाल लें तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। और कोरोना इस टाइम बहुत फैला हुआ है, प्लीज़ सब लोग घर पर रहें, सेफ़ रहें, कम से कम बाहर निकलें। दिल्ली में तो लॉकडाउन लग चुका है अभी से, और शायद आगे भी बढ़ने की उम्मीद है कि आगे भी ये लॉकडाउन चलेगा, क्योंकि ऑक्सीजन न्यूज़ खोल लीजिए, बाहर देश दुनिया की कोई खबर नहीं है, समय बस कोरोना कोरोना ही छाया हुआ है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है। इतना सुनकर डर लग रहा है ना कि क्या बताएं। घर से बाहर कम ही निकलिए। मैं तो बिल्कुल भी घर से बाहर नहीं निकल रही हूँ इस टाइम पे, ना विराज को निकालती हूँ। विराज के पापा ज़रूर बस दूध वगैरह कुछ जो घर की ज़रूरत की चीज़ें हैं वो लाने एक बार जाते हैं बस, और बाकी हम लोग घर से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकल रहे हैं। पहले बार से भी ज़्यादा इस टाइम पे हो रखा है। पहले डेथ रेस जो था ना वो कम था, डेथ कम हो रही थी, लेकिन इस बार जो है डेथ बहुत हो रही है। अच्छा खासा इंसान तुरंत चला जाता है।
मैं भी थोड़ी बात कर लूँ।
क्या बात करोगे? तो प्लीज़ सब लोग अपना अपना ध्यान रखिए, अपने बच्चों का, अपने घर के जो बड़े हैं उनका, और अपना भी सबका ध्यान रखिए। और जैसे गिलोय का आ रहा है, इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाने के लिए रात में हल्दी वाला दूध ज़रूर पीजिए। नींबू जितना खा सकते हैं खाइए, अधिकतर चीज़ों में सब्जी में डाल के खाइए, गर्म पानी में मिलाकर पीजिए। हर तरह से मतलब विटामिन सी जो है बहुत ज़रूरी है लेना, और आंवला है, ये सब चीज़ें आप खा सकते हैं। एक देखिए, मैं लास्ट ईयर टाइम पे जब कोरोना हो रहा था उस टाइम पे भी मैं पी ले रही थी, ये तुलसी अर्क है ये, और इसको एक गिलास पानी में तीन चार बूंदे डालकर पीने से इम्यूनिटी सिस्टम जो है काफ़ी अच्छा रहता है। और अदरक, सौंठ, ये सब चीज़ें जो घरेलू हमारे हैं ना वो यूज़ कीजिए। एक कपड़े में पाँच छः लौंग, तीन चार टिक्की कपूर की और एक चम्मच अजवाइन डालकर पोटली सी बना लीजिए और उसको सूंघिए। उससे क्या होता है ना, ऑक्सीजन लेवल जो है वो सही रहता है। लद्दाख वगैरह में जब लोग जाते हैं ना तो वहाँ पे लोग देते हैं इसको। तो मैं भी इस तरह की चीज़ें यूज़ कर रही हूँ, आप लोग भी ज़रूर कीजिए। तो आटा मैं मल देती हूँ, उसके बाद मैं आपके साथ आज पनीर के पराठे शेयर करूँगी कैसे बना रहे हैं। बहुत ही इजी तरीका है, तो ब्लॉग में बने रहिएगा जब तक मैं आटा लगा लेती हूँ। आटा पहले ही मैं लगा रही हूँ कि थोड़ा देर आटे को रेस्ट मिल जाएगा, जब तक मैं पनीर वगैरह अपना कद्दूकस करूँगी। तो थोड़ी देर में।
तो यहाँ पर मैं पनीर को कद्दूकस कर रही हूँ। आप चाहें तो हाथ से भी पनीर को मैश कर सकते हैं, ईज़िली हो जाता है, लेकिन मैं कद्दूकस कर ले रही हूँ जैसे कि काफ़ी बारीक हो जाए। और यहाँ पर मैंने कटा हुआ धनिया ले लिया है और नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले लें, कम ज़्यादा जिस हिसाब से आप खाते हो। लाल मिर्च पाउडर है, मैं आज थोड़े से चटपटे से पराठे बना रही हूँ, इसलिए नमक मिर्च थोड़ी मैंने ज़्यादा ही डाली है। और यहाँ पर धनिया पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा हींग पाउडर, हींग ज़रूर आप डालें क्या ता, ताकि डाइजेशन सिस्टम हींग से बहुत अच्छा रहता है। और यहाँ पर मैं ऑर्गेनो हर्ब्स ले रही हूँ और चिली फ्लेक्स, ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल है, आपके पास हैं तो आप डाल लें, नहीं है तो कोई बात नहीं। अब इसको मैं मैश कर लूँगी इस तरीके से। देखिए हाथ से मैश करने से क्या है, पिट्ठी जो है हमारी पनीर की काफ़ी अच्छी बनेगी और जितनी अच्छी ये स्मूथ बनेगी उतने अच्छे पराठे बनेंगे, मोटे मोटे नहीं होंगे तो ये फटेंगे भी नहीं। और यहाँ पर मैं पराठे के साथ दही का रायता बनाऊँगी, बूंदी का। तो मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया। ये हैंड ब्लेंडर बहुत ही अच्छा रहता है, रहता है इस तरीके से। और ये बूंदी डाल के अब मैं इसमें तड़का ज़रूर लगाऊँगी। रायता मैं हमेशा तड़के वाला ही पसंद करती हूँ, जिससे कि दही की जो तासीर होती है ये गर्म हो जाती है। वैसे दही नुकसान नहीं करता इस तरीका का, अगर आप छौंक लगा कर खाते हैं ना तो नुकसान नहीं करता है फिर दही। तो हींग जीरे का तड़का लगा दूँगी मैं इसमें दही में इस तरीके से देखिए। और थोड़ी सी बाद में लाल मिर्च और नमक मिलाकर हमारा रायता तैयार हो जाएगा। पराठे हों, रायता हो, फिर तो क्या कहने हैं, बहुत ही यम खाना बनेगा, यमी यमी सा। ये देखिए रायता मैंने मिक्स कर दूँगी यहाँ पर नमक और लाल मिर्च पाउडर, और ये अच्छा से बिल्कुल मिक्स कर देना है। ये हमारा रायता बनकर तैयार हो गया है। और पराठे मैं मक्खन से आज बनाऊंगी तो मक्खन मैं निकाल के रख लेती हूँ पहले से। और ये पर देखिए एक तवा लिया है, ये डोसा तवा है मेरा, एक जो नॉर्मल छोटा तवा होता है ये उससे बड़ा है डोसा तवा, ये काफ़ी साल पुराना हो गया है। तो अब मैं इसमें पराठे वगैरह मैं इसी बड़े पराठे तवे में बनाती हूँ, क्योंकि पराठे मुझे बड़े-बड़े बहुत अच्छे लगते हैं। और 250 ग्राम पनीर के, के मतलब जो बनाते हैं पराठे, तो मैं उसमें सिर्फ पाँच पराठे बनाती हूँ। मैं इतने अच्छे से भरकर बनाती हूँ, खूब भरे भरे पराठे बनते हैं, बड़े बहुत होते हैं मेरे पराठे, माइंड मत कीजिएगा, मैं बड़े बड़े से ही बनाती हूँ पराठे। और पतले होते हैं, ज़्यादा मोटे मोटे मुझे नहीं अच्छे लगते हैं, पतले पतले बड़े बड़े मुझे पराठे बहुत पसंद हैं। विराज के पापा को भी इस तरह के पराठे अच्छे लगते हैं, तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। तिवाई छोटी है लेकिन फिर भी देखिएगा मैं कितना बड़ा सा पराठा इसी तिवाई पे इधर उधर करके घुमा घुमा के बेल लेती हूँ। तो ये देखिए तैयार हो गया हमारा एक पराठा। और ये थोड़ा सा जो क्रैक सा फट सा गया है, कोई बात नहीं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और ये कितना बड़ा आप समझ सकते हैं, तवा कितना बड़ा है और तवा के पूरा पूरा पराठा भी कितना भारी सा बन रहा है।
देखिए, और अच्छे से भरकर जब पराठे बनते हैं पनीर के तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर मैं दूसरा पराठा भी भर रही हूँ और भरने के बाद थोड़ा सा हाथ से, जैसे कि वो मक्के की रोटी वगैरह, मोटी रोटी जो चूल्हे पे बनती थी उस तरह से नहीं, हाथ से मम्मी लोग करती थी, उस तरह से कर लेंगे तो बहुत ही अच्छे से बिल्कुल फटेगा नहीं पराठा फिर। और ये देखिए मैं मक्खन लगा देती हूँ इसमें एक साइड से और ये पराठा हमारा बनकर तैयार हो गया है। और दूसरा पराठा देखिए उससे भी बड़ा मैंने बना दिया है और इसमें भी मैं मक्खन लगाकर इसको भी अच्छे से सेक लूँगी, करारा करारा सा। और तीसरा पराठा मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए मैं छोटी सी तिवाई पे इतने बड़े पराठे कैसे बनाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैं बना लेती हूँ। ये ऐसे चला चला के थोड़ा ही सा बेलन को इधर उधर करके और पराठे को थोड़ा सा नीचे करके, क्योंकि कपड़ा मैं नीचे बिछा कर रखती हूँ। और मुझे प्लेटफॉर्म पे पराठे बेलना या रोटी बेलना बिल्कुल भी नहीं पसंद है।
बन चुके हैं, अब मैं खाने की तैयारी लगते है। रायता है, मक्खन है और ये शेजवान सॉस है और ये पराठा। सच बताइएगा पराठा कैसा लगा और आप लोग भी खा लीजिए आके। अगर वीडियो मेरा जरा सा भी आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। शेयर भी ज़रूर कर दीजिए फ्रेंड और फैमिली में। और मेरे चैनल पर अगर न्यू आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि मेरे अच्छे अच्छे से ब्लॉग्स वीडियो आपके साथ सबसे पहले पहुँचे। तो मिलती हूँ किसी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे। अपना ख्याल रहिए, घर में रहिए, स्वस्थ रहिए।